वाइस कैसे आप सब आई होप आप ठीक होंगे स्वास्त होंगे लोन क्यों लेना चाहिए और क्यों नहीं लेना चाहिए आज इसी पर हम बात करेंगे एक middle class आदमी हमेशा loan लेता है और loan लेकर और war class होता चला जाता है कारण क्या है असल में वह loan लेता क्यों है आज इसी पर हम बात कर रहे हैं loan लेने के बहुत से region हो सकते हैं कुछ कारण ऐसे भी होते हैं जिसे टाला नहीं जा सकता जिससे हम बच नहीं सकते जैसे hospitality, लड़की किसादी या कोई आपतकाली नार्थिक संकत हो लेकिन आज आज आप यदि यंग है और आज आज आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इन संकतों से को बीट कर पाएंगे ये पूरा वीडियो देखना चाहिए आपको सबसे पहले हम इस बात को समझेंगे कि लोन लेना असेट से हैं या लाइबिलिटी से अगर आप लोन लिये हुए अबाउंट से ऐसी चीज़े खरीद रहे हैं आपके शोक के लिए हैं तब तो आप 100% लाइबिलिटी करने ये लोन आपके लिए ले के आपने प्रूब कर दिया कि फिचर में आपके ऊपर कोई बड़ा अर्थिक संकत आने वाला है और आप लोन लेकर को यसी संपत्ती खरीद रहे हो जिससे रेगुलर नहीं होने वाली में गला completely करने काशने क्रें वाली या इस्तिर रहने वाली इससी आप करना हुझ नहीं है बहुत ही आसान है जैसे इसमें आपको थोड़ा सा dna करना है इसमें मैं आपको अपने शोप से कंप्रोमाइश करने के लिए नहीं बोलूगा आप वह भी पूरे कीजिए साथ ही एसेट्स करते रहे हैं मैं बताऊंगा आपको यदि आप लोन लेकर कोई अच्छी लोकेशन में दुकान खरीते हैं जिससे आप हर मीने रेंट कमा सक अब बात करते हैं आपको एक टर्म इंश्रेंस प्लान ले लेना चाहिए आज ही लेला कोई दिक्कत नहीं आपको काफी संकटों से यह बचाएगा दुसरा आपको अपने बच्चों के नाम से थोड़ा-थोड़ा हर महीने इनवेस्मेंट करना चाहिए ताकि फीचर में प्राइब करीब